मध्यप्रदेश में एक पुरानी कहावत चलन में है डग डग रोटी, बग बग नीर ये कहावत बेमानी लगने लगी थी क्योंकि सूखा राज के खेतों तक पसर गया था और किसान बेहाल हो गए थे सूनु के अम्मा, हागा है अम ये ही है खाने में हाँ ये ही है क्या होगा उस देश का जिसमें किसान के थाली में ही दो मुठी अनाज नहीं है खाने को जो खुद अपना पेट नहीं भर सकता है वो पूरे देश का पेट क्या भरेगा ये भगवान ये कैसा दिन आ गया है अन्न दाताई आज अनाज के लिए तरस रहा है इस तरह सर पकड़कर बैठने से कुछ नहीं होगा अरे दुनिया के बारे में सोचना छोड़कर अपने बारे में सोचो अगर यही हाल रहा ना तो एक दिन भीक मांगने की नौबत आ जाएगी अरे तो क्या करूँ बादल बन के बरस जाओं अपने बंजर खेट पर जो आदमी के बस में नहीं है वो कैसे करूँ इस सूखे बंजर खेट हमको क्या दे सकते हैं किसानों के आख में बेबसी के आशू अब कुछ नहीं हो सकते जो किसमत में है वही होना है जब उस खेट का कुछ नहीं हो सकता तो उसके बारे में सोचना छोड़ दो जैसे पहले दूसरों के खेटन पर मजदूरी करके अपना पेट पालते थे वैसे ही पालेंगे मैं तो कहती हूँ अगर कोई चार पैसे दे तो इन खेटो को बेच दो पागल हो गई है क्या खेटन को बेच दो अर धरती हमारी मा के समान होती है और अपनी माँ का कोई सोधा करता है क्या? बूखों मर जाओंगा लेकिन अपनी जमीन नहीं बेजूंगा चले दो अपने बापू की कसम खाके पेपर लो और तो कुछ बजेगा नहीं खाने को क्या डूल रहा हो? अरे बुझर कुछ नहीं तुम अपना काम करो तुम कुछ गरपर तो नहीं करने वाले अरे अब और क्या गड़बड करूंगा अना रहेगा बासन बाजेगी बासुरी मेरा मतलब हमें भी बताओ के का करने वाले हो वही कर रहा है जे तु कह रही थी अपनी इस दर्ती महिया को बेचने जा रहे हैं ताकि बच्चों को जिंदा रख सके यह दर्ती महिया अब का माफ कर दियो अरे सोनु के बापू रात भर में इसन का हो गया ही सुबेरे सुबेरे सद्दरज कर कहां जा रहे हो उनों लाटरी हाथ में लग गई का बस कुछ ऐसा ही समझ लो समझ लो की लाटरी लग गई ज्यादा पहली आने बुझाओ सिधे सिधे बताओ अरे सोनु की अम्मा हमारे दिन बदलने को है समझ लो कि बूरे दिन खतम तुम तो ऐसे कह रहे हो जैसे कोनों जादू हो जाएगा और हमारे सूखे खेत पानी से लबलबा उठेंगे तु बिलकुल ठीक कह रही है जादू ही हो जाएगा और अब हमारे खेतन में हमारा अपना कुवा होगा हमारे खेतों को पानी मिलेगा और हमारे दुख के दिन छूँ तुम तो ऐसे कह रहा हो जैसे कोनों खजाना हाथ लग गया है यह दूजून रोटी का पैसा नहीं न और कुवा खुदवाने के लिए पैसा कहां से लाएंगे तो ठीक कहती है सोनू की अमा पहले हमें भी लगता था कि हमारे दुख के दिन कभी नहीं फिरेंगे लेकिन लेकिन का चल बताता हूं यह दे चल बैट बताता हूं वो कल में जमीन के कागज लेके नहीं जा रहा था तो रास्ते में मार्च साहब मिल गया थे हमको और उनके साथ में अपनी वो शशी दिदी वो अपनी ग्राम पंचायत की सचीव है न वो भी मिल गई कहानी किस से बाद में सुना न असल बात का ही ही बताओ अरे तनी धीर तो रख बताता हूँ अब मार्च साहब तो हमारे हालत के बारे में पहले सी जानते थे उन्हों ने जब मेरे हाथ में खेट के कागज देखे न तो उन्होंने अंदाजा लगा लिया कि बात कुछ ठीक ना है इतने में शर्षी दीदी ने पूछ लिया कि के बात है और मार्च साहब ने सारी बात तो शर्षी दीदी को बता दिया फिर क्या हुआ पहले तो शर्षी दीदी ने हमारी पुरी बात सुनी और फिर उन्होंने कहा कि चिंता मत करो तुमारे सारे दुख्य दिन खतम हमें तो समझ में ही नहीं आया कि ऐसा कैसे हो सकता है फिर मास साब ने बताया किसी सरकारी योजना के बारे में वो कह रहे थे कि इस योजना में सरकार हम जैसे छोटे किसानों के साथ है वो हमारे खेत में कुवे खोद कर देगी और इकना ही नहीं उस कुवे खोदने को जो मेहनत करेंगे ना उसकी मजदूरी भी हमें मिलेगी सोनू के बापू ऐसी दिल लेगी ना करो घर की दसा देखकर हमका सपने ना दिखाओ अरे सोनू की अम्मा तो चिंता मत कर अब हमारी सरकार हमारे साथ है वो दीदी ना कोई कपिल धारा यूजना के बारे में बता रही थी जिसके तहट ना सरकार ग्राम पंचाय से हमारे खेत में कुवे खुदवा कर देगी आसा है तो तो बहुत अच्छा है पर मेरे मन में एक फास है कि कुवा खुदवाने के लिए तो बहुत सारे पैसो की ज़रूरत पड़ेगी सरकार देगी कितना पैसा अरे तो बात तो ठीक कह रही है जैसा कि मार्च साब ने बताया था ना उसके हिसाब से तो कुवा खुदवाने में पैसेों की दिककत आड़े नहीं आएगी सरकार हमें कुवा खुदवा कर देगी अचा चल मैं में चलता हूँ और दीदी हमारा रास्ता देख रहे होगी तु घर जा मैं आता हूँ ठीक है दुम जाओ तो ठीक है आपका वेदन ग्राम सभा में पारित होने के अपते भर बात सिक्रित हो जाएगा अरे ओ सोनु की अम्मा हमारे दुख के दीन अब खतम संझो क्या हुआ बात हो गई क्या हाँ भगवान की और हमारे मध्यपर्देश सरकार की ना हम पर बड़ी किरपा है ठीक है रहे हो सोनु के बापू मैं तो बस मरने ही वाली थी ही लाइकन के मूँ देखती रहती थी अच्छा यह बताओ उन पैसन का का हुआ कितने मिलेंगे अरे उसकी चिंता तुम ना करो सियो साफ से हमारी बात हुई है और क्राम पंचायत की सची उदिदी है ना उनने तो हमारी अर्जी खुदी बना दी अब तुम पूछोगी कितना समय लागेगा हाँ हाँ यह तो जानना चाहूँ तो जादा से जियादा एक सब्ता सची हाँ सब हमारे मुख्य मंत्री महोदे की क्रिपा है जी किसान के बेटा होए खातिर ना हम किसानन के दरत जानत है और उका दूर करे के उपाय भी करत है किसान के दरत जानत है झाल झाल मास्टर साभ, मास्टर साभ, जयराम जी की, जयराम जी की, हरु मैं आपके घरी जा रहा था, ये लिजे मिठाई खाईए, मिठाई? मास्टर साभ, मास्टर साभ, जयराम जी की, हरे भरे खेत लहरा रहा है, ये आप ही की तो देन है, आपका ये अहसान हम कभी नहीं भूलेंगे राम जी अहसान हमारा नहीं, मध्यप्रजेश सरकार का मानों, जिसे तुम जेसे किसानों की मदद के लिए ऐसी योशना बनाई है नहीं तो तुम पानी की आस लगाए, बैठे रहते हैं, और खेत बंजर के बंजर रह जाते हैं, ये जो हर्याली तुम देख रहे हो ना, वो मध्यप्रजेश सरकार के देन है आप दिलकुल ठीक कह रहे हैं, मास्टर साथ, हमारे तो दिन बदल गए, हमारी सरकार ने हमको बचा लिया, मास्टर जी तुम्हें खुश देखा, तो मुझे अच्छा लगा, अब ना तुम्हें अपनी त्रमीन बेशनी पड़ेगी, ना किसी दूसरे के खेत में माज़ूरी करनी पड़ेगी चलो, अब में चलता हूं, तुम जैसे दूसरे किसान भाइयों को भी मध्यप्रदेश सरकार की कपिलदारा योजना की जान करेजेनी है सरकार योजना कर लाब जितने अधिक लोगों को होगा, हमारे प्रदेश का विकास उतना ही होगा जी जरूर मास्टर जी, जय राम जी की, जय राम जी की अरे सोनू की अम्मा अगे स्कुल से, हमारे केतन की पहली फसल, मुझे तो यकीनी नहीं हो रहा है अरे अब तो तुझे मेरे सपने देखने पर कोई नाराजगीना है, है? अब तो मध्यप्रदेश सरकार की कपिल धारा योजना भी हमारे साथ है ये था राम दीन और सोना बाई का परिवार मध्यप्रदेश सरकार की मनरेगा के अंतरगत उप योजना कपिलधारा ने इनके जीवन में घुशियां भर दी है मध्यप्रदेश के अलग-अलग जिलों में ऐसे लाब पाने वाले किसानों की संख्या दिन बदिन बढ़ती जा रही है मध्यप्रदेश में मनरेगा की कपिलधारा योजना से लगभग तीन लाख कुए निर्मित किये गए जिससे इतने ही परिवारों का आर्थिक सुध्रेडी करण किया गया प्रतिकुआ डेड़ हेक्टेर के मान से साढ़े चार लाख हेक्टेर भूमी पर अतिरिक्त सिंचाई सुविधा अर्जित की गई इतनी अधिक सिंचाई सुविधा का स्रिजन बगैर एक भी व्यक्ती को विस्थापित किये विश्व में और कहीं भी संभव नहीं हो पाया है मन रेगा की कपिलधारा निर्धन ग्रामी क्रिशक का सहारा